शहर के पटेल भवन में जदयू का प्रखंड कार्यकारिणी एवं पंचायत अध्यक्ष का बैठक हुआ। दरअसल हम आपको बता दें कि रविवार को हिलसा शहर के पटेल भवन में जदयू के प्रखंड अध्यक्ष कुंदन कुमार की अध्यक्षता में हिलसा प्रखंड के कार्यकारिणी एवं पंचायत अध्यक्ष का बैठक आयोजित किया गया। बैठक के दौरान हिलसा के विधायक कृष्ण मुरारी शरण ने कहा कि पंचायत स्तर से लेकर प्रखंड स्तर तक जदयू के कमेटियों का मजबूत करना है। वैसे में पंचायतों में जो कुछ कमी है वैसे में मिल बैठ कर हम लोग दूर करने का काम करेंगे। साथ में अगर किसी के पास गीला शिकवा उसे भी दूर करेंगे। बिहार के माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के राज्य में बिहार का चौतरफा विकास हो रहा है। नली गली, सड़क, शिक्षा, स्वास्थ्य संबंधित सभी चीज़ों का बेहतर व्यवस्था हुआ है। वैसे में आगामी 2024 में आने वाले लोकसभा चुनाव में जदयू पार्टी के द्वारा जिसे भी टिकट दिया जाएगा, वैसे में हम सभी जदयू कार्यकर्ता मिलकर जिताने का काम करेंगे। उसके लिए अभी से पार्टी को मजबूत करने की आवश्यकता है और जदयू को ज़्यादा से ज़्यादा वोट मिले, इसीलिए जन जागरूकता चलाना आवश्यकता है। पंचायती स्तर पर भी हम लोग उस पर काम करने की आवश्यकता है और सक्रिय कार्यकर्ताओं को जोड़ने की आवश्यकता है। हालांकि इस दौरान इस्लामपुर के पूर्व विधायक राजीव रंजन भी शामिल हुए, जहां अपनी बातों को उन्होंने रखने का काम किया है। जदयू के nalanda जिला के अध्यक्ष मोहम्मद अरशद और हिलसा विधानसभा के प्रभारी राहुल खंडवाल के अलावे कई वरीय नेतागण इस बैठक में शामिल हुए हैं और पार्टी के मजबूती को लेकर अपने अपने राय प्रकट किया है।